पिंटू देवनाज दनायम प्रॉम माल्दा ओस प्रेंगौल सब्सक्राइब काफिर का जितना तक जानता हूं कुफरू से आया है यह सब तो सर इसका अविधानिक अर्थ होता है इसलाम के गोपनियाता को जो सिकार नहीं करता उसको काफिर कहा जाता है आप ही किसी एक चैप्टर में या किसी एक किताब में लिखा हुआ है सर अगर इस नाम से आपको बचना चाहते हो तो आप इसलाम कबूल करो या फिर और दूसरा कोई उपाई ढून लो यह दूसरा कोई उपाई ढून लो यह सर मैंने नहीं पर आया है लेकिन मैं यह मैं दिल से बोल रहा हूँ लेकिन सर काफिर का सब यह जो बोल रहा है जो इसलाम के गोपोनिया तक सततका जो गोपोनियता है हम जो उतो हम कभी असिकार नहीं करते हैं क्योंके हमारे बहुत सारे Muslim friends है, हम उसके साथ बहुत अच्छे तरह से रहते हैं, बहुत अच्छे तरह से भी अप करते हैं, फिर भी हमको as a non-Muslim, why I should call an kafir, this is my simple question sir. भाई सब्सक्राइब काफिर किसे कहते हैं, खुदी काफिर का उसने मानी भी दिया, क्योंकि उन्हें मेरी कसेट सुन चुकी है और मेरी किताब भी पढ़ चुकी है शायद, इसमें कहा है काफिर आता है लफ्स कुफर से, जिसका मानी है का इसलाम की हक्कानियत को जुटलाना, कुफर, मतलब ना मानना, in short, काफिर मतलब जो इसलाम की हकानियत को नहीं मानता है जो नॉन मुस्लिम है तो आप नॉन मुस्लिम है क्या है नॉन मुस्लिम है ना अब नॉन मुस्लिम तो काफिर कहेंगे ना और जो आपने आखरी पार्ट जो बरावर से नहीं सुना मैंने ये का आप चाहते है कोई आपको काफिर नहीं बोल किताब में लिखा दोर कुछ ने हम कभी सर इसलाम के घोपनिया तो मतलब यह समझ नहीं है है मुर्ति पूजा गलत है का सई यह मुर्ति पूजा से हम हिंदू है माधुर्णा का सब्चा पूजा नहीं कि आप लगता है हुए इसलाम के खिलाफ नहीं लेकिन है मुरती पूजा कर रहे कुरान में लिखाइं के गल्त वेद में लिखाइं तो अगर करते हैं तो जो भी आपका कży दो आ मतलब आप गेर मुस्सलिम है उसमें बुरा उगने की बात क्शैया है आप समझेघे ना अगर सर मैं इस जगह में कहता हूं कि मैं मुर्ति पूजा को नहीं मानता हूं अगर आप बोलेंगे मैं एक खुदा में मानता हूं नहीं मानता हूं एकसर बात हम बोलेकिन स笑 मूर्ति पूजा का खाल रही है अमाता दूर्गा की पूजा हूँ एक था एक शर बात को लेकिन सिर्ण मूर्ति पूजा का बाद है अब सhiraवाली की पूजा अब से चाथ हुजा अब ज्यू ज्यूटला ही गेजिए तो्पे करीब थिर ही आप चर सर मैं एक नॉन मुस्लिम होके किया सर मक्का हच करने जा सकता हूँ? माईज़ अब का सवाल है कि वो नॉन मुस्लिम होके मक्का हच करने जा सकते हैं मेरा पहला कोशन आप क्यों हच करना चाते हैं जब मानते हैं मूर्ती पूजा गलत है अब इसमान लिए आपके बोले तो सही होगा मान लिए अच्छा तुमें पहला जवाब देंडason आम के बास आता हो मान लिए तो अच्छी बातों क्यों गछे मुसल्मानों को मक्का मदेना जाने की अजादत नहीं ये किूंकि हर और शेहर के कुछ शरायत होते हैं जैसा कल में ने कहा था हिंदूस्तान में कुछ एरिया है जिसे कहते हैं Cantonment एरिया Cantonment एरिया मतब सिर्फ military के लोग जा सकते सिविलें नौट अलाओड इसलाम के लिए बाकी लोक आलाओड नहीं है पहला जवाब दूसरा जवाब हर मुल्क में जाने के लिए विजा की दर्वत है विजा विजा मिसाल सिंगापूर में गया तब पहली बार नाइंटीन एडिसिक्स में इमिग्रेशन फॉर्म में लिखा था देद्ट टू ड्रक ट्राफिकर अगर ड्रक आपके पास मिला कतल मैं ने भो सकता हूं अरे डेट पेनल्टी खराब है सिंगापूर में आने का है रूल को अब उन्हापूर में मत आओ अब समझे ना इसी तरीके से हर कंट्री में जाने के शरायत है अमेरिका जाने के लिए सबसे ज़्यादा शरायत है तुम यह करता है आई यू टेरिरिस्ट असर जहां पर आपको भी रोका रिए टेरिस्ट क्वेश्टन है किसने हां लिखा मैं एम शरत है सबसे एम शरत जो ज़्रूरी है वो यह है कि वो शख्स जो मक्का या मंदिना जाना चाहता है वो अपने जबान से कहे ला इला इलाला मौबद रसुलिल्लह ना कोई माबूद है तुरिक अगर आपको यकीन है तो आप जा सकते हैं ने सर इसमें बहुत एक्दम क्योंकि हम जब चार साल पहले ट्रेनिंग में थे तब हमारा एक दोस्त मने दोस्त कम दादा हुआ करता था बड़े भाईया से उसने हमको सिखाए कभी किसी मस्जिद के सामने से जाओ अगर तुमको कुछ ना आए सिर्व वही बात बोला एला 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 मुहम्मद रसुल्ला लगाशाला बोलने के लाभा यकिन करते के खुदाए कि आज तो यकीन हो गया ठीक है अब आज से यकीन हो गया करके वह माफ भूजाता है目前 मुसल्मान बंके करके माफ हो जाता है तीसरी चीज चीज क्या मांतें मम्मद स्लोग अ्टियों आख़ी पेगमबर है तो आप मुस अब बुद्परसी गलत है आप कोई बिजबर देशी करा यह कहने के लिए नहीं कोई दबाओ नहीं कोई भी आपको रिश्वत दे रहा है नहीं आप अपने दिल से करना चाहते हैं तेह दिल से उसके बाद जिसको भी आप कहने का आप कह सकते हैं पुद्परसी विए दो आप अश्राद आ Stress आश्राद श्राद अलाह इलाहा इलालाह इलालाह वास्चड़ वास्चड़ avoiron और मAMroveदन मौर्दू हु अब्दू हु अबडू हु और सुलु मैं शहादत मैं शहादद देता हुं देता हुं के के ल् आ लाह के लहा लावा कोई कोई माबूद नहीं और मुहम्मद इसके पैगंबर और बंदे है, माशाला मुसल्मान हो चुके, अब इमें दूआ चा है, इस दुनिया में और आखरत में भी और मेरी आप से इलतिजा है, कि ये पैगाम आप अपने वालदें के पास भी लेके जाएए, क्यूंकि आपका फर और इंशालला आपको अगर जाने का है मक्का अभी आपको पासपोर्ट में चेंज करने पड़ेंगा और इंशालला मक्का आप जा सकते इंशालला आपको मुझे केजिए मैं इंशालला आपको मक्का लेकर जाओंगा इंशालला सर में सर एक मेरा सर लाइप अचीवमेंट चाहिए सर प्लीज सर एक आटोगरफ देंगा अगर कोई पेपर आपके बाते पहने तो इंशाललह मैं आपको देदे दो इंशाललह माशाललह लोग जुरत औ हिम्मत से काम ले रहे हैं हग को जानने के लिए हग को मानने के लिए मैं पिन्टि देबनात आप मेरा मुन्या मुस्लिम नामकरन भी कर दीजिए माई साब ने कहा है कि मैं उनके लिए नाम दूँ मैं जो आपके लिए नाम सोते तो बिलाल है आप अपने आपको बिलाल बिला सकते बिलाल